दोस्तों मैं आशीष कुमार और आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर मैं आप मोर्फो यूज करते हैं तो उसका रिचार्ज करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। अगर मैं आपको ऐसा कुछ लिख के आ रहा है तो उसके मतलब यही है कि आपको रिचार्ज करना होगा, तभी आप आगे उसे यूज कर सकते हैं। ठीक है, रिचार्ज कैसे करते हैं चलिए उसका मैं तरीका बता देता हूँ। तो आपको क्या करना है, गूगल में जाना है और गूगल में लिखना है मोर्फो, वो लिख कर सर्च करना है। जैसे लिख के मोर्फो सर्च करेंगे तो ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ पे H T T P S R D service online dot com, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बोलेगा चेक करने के लिए कि इसका आरडी सर्विस सही में ख़त्म हुआ है या नहीं ख़त्म हुआ है। चलिए मैं आपको चेक करके पहले दिखा देता हूँ। तो चेक पहले ही कर लीजिएगा आप लोग कि सही में वो ख़त्म हो गया है या फिर वो कोई एरर दे रहा है। ठीक है, तो आप लोग क्या कीजिएगा, चेक चेक पे आपको क्लिक करना है। जैसे चेक पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे सीरियल नंबर होता है, तो जो भी आपका सीरियल नंबर होगा यहाँ पे वो देख के इसमें डालना है। तो देखिए यहाँ पे मेरे में है two zero five two I double zero one eight three seven, ठीक है, मगर यहाँ पे बीच में एक आई रहता है, ठीक है, वो आई आप लोग ज़रूर आपके में भी ज़रूर होगा, ठीक है, तो उस पर ध्यान ज़रूर दीजिएगा। तो जो भी आपका सीरियल नंबर है यहाँ पे आप लोग फिल कीजिएगा। फिल करने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो बोलेगा दोबारा सबमिट करने के लिए, तो आप लोग फिर से इस पर सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आएगा, ठीक है, यहाँ पे डिवाइस is valid, ठीक है, तो अगर मैं ऐसा लिख के आता है device is valid white listed, अगर मैं ऐसा लिख के आता है तो इसके मतलब ये है कि ये इसका रिचार्ज खत्म हो गया। और जिन लोगों का पहले रिचार्ज नहीं खत्म हुआ होगा वो कैसे लिख के आएगा, चलिए मैं आपको एक दूसरा एक मोर्फो का यहाँ पे सीरियल नंबर डाल के दिखा देता हूँ वो कैसे लिख के आएगा। जैसे कि वाला जो मोर्फो है ना, इसका मैं सीरियल नंबर डालता हूँ और फिर देखिएगा वो क्या लिख के आएगा। मगर ये वाला जो मोर्फो है ये यूज होता है और ये अभी ये रिचार्ज अवेलेबल है इसका, ठीक है, तो वो कैसे लिखता है चलिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जिसमें रिचार्ज है वो मैं सीरियल नंबर डाल के यहाँ पर मैं सबमिट करता हूँ, फिर से दोबारा मैं सबमिट करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए डिवाइस ऑलरेडी वाइट लिस्टेड है, मतलब ये रिचार्ज अवेलेबल है, ठीक है। तो अगर मैं जो अभी ये जो मैं मैं इसको दिखाया हूँ ये रिचार्ज ख़त्म था, अब इसको रिचार्ज कैसे करते हैं या फिर आपका जो भी होगा आप लोग अपना रिचार्ज कैसे कर सकते हैं, चलिए उसका तरीका बता देता हूँ, ठीक है। जब आप लोग यहाँ पे आ जाएंगे तो अब आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे बाय पर क्लिक करना है, बाय आईडी सर्विस, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपको क्या करना है, आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक साल के लिए या दो साल या तीन साल के लिए रिचार्ज करना है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। कि अगर मैं आप एक साल का रिचार्ज करते हैं तो चार सौ बयालीस रुपया पचास पैसा लगेगा, दो साल के लिए रिचार्ज करते हैं तो छः सौ अठहत्तर रुपया पचास पैसा लगेगा, तीन साल के लिए रिचार्ज करते हैं तो आठ सौ पचपन रुपया पचास पैसा लगेगा। तो आप लोग देख लीजिएगा कि आपको एक साल का रिचार्ज करना है या फिर दो साल का या फिर तीन साल का, ठीक है, उसी हिसाब से आप लोग रिचार्ज कीजिएगा। मैं ऑलरेडी एक ही साल रहने देता हूँ और आपका जो भी सीरियल नंबर है वो आपको यहाँ पे फिल करना है जिसको आपको रिचार्ज करना है। चलिए मैं ये वाला सीरियल नंबर यहाँ फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद आप लोग यहाँ पे अपना मॉडल सेलेक्ट कीजिएगा कि आपका मोर्फो ई टू है या फिर ई थ्री है, ठीक है, जो भी होगा आप लोग यहाँ से सेलेक्ट करके, जैसे कि मेरा ई थ्री है तो मैं ई थ्री पर सेलेक्ट किया और उसके बाद कुछ इस तरह का आएगा। अब आपको क्या करना है, एड टू कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे एड टू कार्ड पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको व्यू कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे व्यू कार्ड पे क्लिक करेंगे आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करना है।
और उसके बाद यहाँ पे बोलेगा ईमेल आईडी पासवर्ड डालने के लिए, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, ईमेल आईडी पासवर्ड मत डाल के आप लोग ऊपर स्क्रॉल कीजिएगा और यहाँ पे क्रिएट अकाउंट है, इसके ऊपर आप लोग क्लिक कीजिएगा। क्रिएट अकाउंट पे जैसे क्लिक करेंगे तो ईमेल आईडी मांगेगा, तो आप लोग क्या कीजिएगा, अपना ईमेल आईडी कोई भी डाल दीजिएगा। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो ये बोलेगा कि आप ईमेल आईडी वाला जो ओटीपी है वो डालना चाहते हैं या फिर कोई मोबाइल नंबर पर एसएमएस मंगा के वो वाला ओटीपी डालना चाहते हैं, ठीक है। तो ईमेल वाले पर मत मंगाइएगा, क्योंकि ईमेल वाले पर मंगाएंगे तो चार पाँच मिनट लग जाएगा, उस पर ईमेल जल्दी आता नहीं है, मतलब ओटीपी नहीं आता है, ठीक है। तो सबसे बेटर रहेगा कि आप लोग एसएमएस के ऊपर क्लिक कीजिएगा और अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कीजिएगा। करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कीजिएगा। जैसे सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को इसमें फिल कीजिएगा। ओटीपी फिल करने के बाद आपको वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मोबाइल नंबर देखिए वेरीफाइड हो गया। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना नाम डालना है फर्स्ट, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना लास्ट नाम डालना है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है। आपको यहाँ पे अपने मनपसंद एक पासवर्ड क्रिएट करना है, ठीक है, वो आठ करेक्टर का होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे बोला है कि आप कौन से बिजनेस में इसे यूज करना चाहते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप फिनो, पेनियर, स्पाइस मनी या जो भी कंपनी का चलाते हैं तो यहाँ पर सर्च कीजिएगा, नहीं समझ में आएगा तो कोई भी सिलेक्ट कर लेंगे, फिर भी वो वर्क करेगा ही, ठीक है। तो जैसे देखिए हम यहाँ पे स्पाइस यूज करते हैं तो आप लोग यहाँ पे यस से आएगा, स्पाइस यस से चालू होता है, ठीक है। तो आप लोग यस से यहाँ पे सेलेक्ट देखिएगा तो यहाँ पे स्पाइस डिजिटल लिमिटेड है, ठीक है। तो आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा, मगर ये नहीं है कि बस स्पाइस में ही वर्क करेगा, आप किसी में भी काम चला सकते हैं। जैसे कि अगर मैं स्पाइस सेलेक्ट कर लेते हैं तो फिनो, पेनियर या आने वाले कोई भी भी वर्क कर सकते हैं, बस एक डेमो के लिए यहाँ पे मांगता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कोड मांगता है तो एक कोड छोड़ देना है। अब आपको क्या करना है, सीधे इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो अब आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद कुछ इस तरह का आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए तीन सौ पचहत्तर बता रहा है, मगर जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये सीधा चार सौ बयालीस रुपया पचास पैसा बताने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी जो भी बता रहा है ये थोड़ा कम बता रहा है, मगर जब भी आगे बढ़ेंगे तो थोड़ा ज़्यादा ये बताने लगेगा, क्योंकि ये जीएसटी लगा के वो चार सौ बयालीस रुपया काटता है, ठीक है, इसलिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नाम डालना है, लास्ट नाम डालना है। उसके बाद अगर मैं आपके कंपनी का कोई नाम वाम है, कुछ नाम वाम रखे हैं तो डालिएगा, वरना छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आपका जो भी एड्रेस है वो आपको एड्रेस यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद जो ये वाला है आपको ये वाला छोड़ देना है। आपका जो भी पिन कोड है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद जिसे पिन कोड सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे स्टेट ऑटोमेटिक या सिटी ऑटोमेटिक आ जाता है। और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और उसके बाद आपको कंटिन्यू टू पेमेंट पर क्लिक करना है।
जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना है। उसके बाद कुछ इस तरह का आ जाएगा, रेट ऑर्डर पर आपको क्लिक करना है। और जिसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा कि आपको फ़ोन पे से करना है या गूगल पे से या फिर एटीएम कार्ड नंबर डाल के वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, मतलब अगर मैं आप एटीएम ओटीएम यूज़ करते हैं तो उसका यहाँ पे क्लिक करके कार्ड और नंबर मांगेगा वो डाल सकते हैं, नहीं तो नेट बैंकिंग या वॉलेट पेटीएम ओटीएम चलाते हैं, ठीक है। और नहीं तो अगर मैं गूगल पे फ़ोन पे चलाते हैं तो आपको क्या करना है, यूपीआई के ऊपर क्लिक करना है। जिसे यूपीआई के ऊपर क्लिक करेंगे तो गूगल पे नंबर डाल सकते हैं, फ़ोन पे या भीम या पेटीएम, ठीक है, या अमेजोन। तो जैसे कि हम फ़ोन पे से इसमें पे करने वाले हैं तो यहाँ पे हम फ़ोन पे पर क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पे बोल रहा है कि आपको यहाँ पे आपको नंबर डालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक नंबर डाल देता हूँ, कर लीजिएगा। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक कीजिएगा। जैसे वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी आप फ़ोन पे चलाते हैं उसके पास एक रिक्वेस्ट गया होगा। तो देखिए अभी यहाँ पे मेरे फ़ोन पे में एक रिक्वेस्ट आया होगा, जबकि हम यहाँ पे दिखा देते हैं आपको। देखिए यहाँ पे चार सौ बयालीस रुपये पचास पैसे का रिक्वेस्ट आ गया है। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे पे करना है। तो हम पे पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे प्रोसीड टू पे पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे पे पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं अपना पिन डाल देता हूँ, जो भी मेरा यूपीआई पिन है, ठीक है। और उसके बाद आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। देखिए ये चार सौ बयालीस रुपये पे हो गया और पचास पैसा, ठीक। अब यहाँ पे कंप्लीट हो गया, डन। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे भी देखिए यहाँ पे कंप्लीट आ गया, थैंक्स। एक इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, बहुत सारे लोग को दिक्कत हो जाता है, यहाँ पे बहुत सारे लोग कर देते हैं तो कंफर्म नहीं होता है, ताकि इसका एक स्क्रीनशॉट रख लेंगे तो कस्टमर केयर में कंप्लेन करेंगे। अगर मैं आपका रिचार्ज नहीं हुआ रहता है तब बताता हूँ कि इसका कंप्लेन करेंगे तो उस पर जल्दी से एक्शन ले लिया जाएगा और फिर से आपका रिचार्ज हो जाएगा। तो आप लोग एक स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, जैसे कि हम ले लिए हैं, ठीक है। अब चलिए हम ये जो मोर्फो है ना इसको रिचार्ज किए हैं, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है कि मोर्फो लगा के ही अपने मोबाइल में इसे रिचार्ज कीजिएगा, इसको बाहर निकाल के बस ये सीरियल नंबर से होता है, ये रिचार्ज हो गया। अब चलिए मैं इसको चेक करके आपको दिखाता हूँ। मैं बैक जाता हूँ, फिर से मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे मोर्फो लिख के और सर्च पे सर्च क्लिक कर लेता हूँ और फिर से मैं यहाँ पे एक बार चेक करता हूँ, ठीक है। चेक, चेक पे मैं क्लिक करता हूँ ताकि ये रिचार्ज हुआ है या फिर नहीं। मैं ये वाला जो सीरियल नंबर है ये मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। देखिए जो सीरियल नंबर है मैं यहाँ पे फिल करने जा रहा हूँ। और उसके बाद क्या करना है, आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे फिर से दोबारा आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए यही वाला अभी कुछ देर पहले ये बोल रहा था रिचार्ज करने के लिए, मगर अभी जस्ट बता रहा है कि आपका रिचार्ज इतने तारीख को हुआ है, मतलब ग्यारह ग्यारह तारीख दूसरा महीना 2022 को रिचार्ज हुआ है और ख़त्म 2023 में फरवरी में ही होगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। तो अभी जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ उस वो ग्यारह तारीख को ही वीडियो बना रहा हूँ और ग्यारह तारीख को ही रिचार्ज किया भी हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं रिचार्ज। तो जैसे मैं तरीका बताया हूँ मोर्फो रिचार्ज करने के लिए, सेम आप लोग फॉलो कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट है कि आपका भी मोर्फो का रिचार्ज हो जाएगा, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि हमारा आप लोग को वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।